नमस्कार दोस्तों मैं गोविंद विश्वास आप सभी का इस चैनल पर स्वागत करता हूं और जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल सब्सक्राइब कर ले और आज हमारे साथ जैपूर से जोड़ रहे हैं विने शर्मा जी तो विने जी आपका बहुत बहुत स्वागत है आईए विने जी से हम धेर सारी बाते करते हैं उनके कला जीवन के विशय के बारे में नमस्कार बहुत भन्यवाद आपने ये चैनल सुरू किया और मुझे लगता है कि ये बहुत ही नोगों के लिए जानवर्दक रहेगा कला की जानकारियां भी मिलेग बिल्कुल जान का जान लगा कि उसको रभ करते थे और साइन करते थे और खड़िया और कलं से उसका अफर लिखे से अरे तो मुझे लगता है टला की जो पहली सुरूवाद है जब मैं कैख है और बारक इसरीली शेखने लगा तो मुझे लगता है वहें से एक सिक्षा के रूब बनान कि रेखा खेंचने की मुझे मिलने लगी पर बच्पन था बालपन था कला की कोई समझ नहीं थी केवल रेखाएं बनाना और सुलेख लिखना अच्छे तरीके से अक्सर कैसे लिखा जाता है वो शीखने की जो ललक थी वो समय पढ़ गई थी और वहीं से मेरी रेखाएं बना सुरू हो गई थी फिर दूसरा क्या था गरह नहीं हाल में बच्पन बालपन जादा बीता और नाना जी जो अपिसी थे और वो जनम पत्रियां मनाया करते थे और जनम पत्रियों में बो जो रंग भरते थे ना वो बड़े आकर्सक लगते थे एक लकड़ी की तूली का उसक अजिए वो प्राकृतिक रंग जो थे ना फूलों से बनाते थे और कई ऐसे माजदे मोटे थे पत्थर से रंग बनाते थे और उन रंगों को उस पे उनना बढ़ते थी जनम पत्रियों में वो मुझे बड़ा आकर्सित करते थी तो मुझे लगता है कला की जो समझ है वो अ मतलब बाल पन मैं जिस तर से भंती गई ना तो महीं से मेरी सुरुवात हो गई और फिर जिस स्कूल में मैंने प्रारंपिक शिच्छा ली उस स्कूल के गोखे हुआ करते थे गोखे एक बैठने की जगे होती थी जहां से मैं स्कूल में प्रवेस लेते थे और उसके ओपर स्कूल सुरत चित्र बने हुए थे मूरल बने हुए थे पैंटिंग सी तो मैं सुधा जब प्रांथना से पहले उनको बड़ा गोख से देखा करता था यह मुझे अच्छी तरह याद है बच्पन में मुझे लगता है कि कहीं कहीं कला का जो एक देखने की द्रस्ती है वो मे करिवार में राख वी चाहते थे कि उनका बच्शा या तो डॉक्ट बने या इंजिनियर ने बिलकुल शुटिती ति थे बिलकुल एंटिती तो मुझे साइंस मैथमेटिक्स दिला दी अब साइंस मैथमेटिक्स मेरी जची कलाम है तो पोड़ी सी जाहिर को किया था कि देखो मैं साइंस को भी तरूप होगा पर उसमीर थाने कहा ठीक है तो बच्चा है वो करेगा तो अपने आप फिर आगे कर लेगा कुछ विने जी आपके बहुत सारे काम श्वेट श्याम में है इसके पीछे क्या कारण है क्या वज़ा है जिस वज़ा से आपने श्वेट श्याम चुना जो सास्वत सुथ के है जीवन का वो स्वेट श्याम रंगों में है बलकुल अट्रस ने म्यों देहता हूं कर जब जाए जगे जो अंतिमम उसे नावके बस्ते हैं वो स्वेट चाम ही होते हैं, बिल्कुल, रंगों से सुरू होते हैं, और आखरी आपके अनुभूती होती है, वो स्वेट चाम पर जाकर सिमठ जाती है, बिल्कुल, तो मैंने पकड़ती को भी उसी दुस्ती से देखना सुरू किया, जी, आप रंगों को स्वेट चाम उसी मे देखो अक जील है वो आपको स्वेट चाम में नजर आ रही है पहाड है वो आपको स्वेट चाम में नजर आ रहे हैं तो किस तरह की आवा बनती है किस तरह की आवा बनती है तो मैंने रंगों में खूब काम किया और धीरे धीरे उन रंगों को मैंने स्वेट चाम रंगों में कि हमारे काम के पीछे कॉंसेप्ट का होना कितना जरूरी है बिलकुल सही कहा असलियत में कहा है देखो कला पूर्ण रूप से विचार होती है अपने विचारों को हम समेटते हैं और किसी भी सर्फेस पर रखते हैं और वो जो आकरती बन की है वो ही आकरती विचार बेस होजाती है अपने पूर्ण रूप से अपने विचारों को समेटकर कोई ठति बनती है तो वो आपके विचार होते हैं यह आपको उसमें Hubsy दिखते हो या दिखते हो और वो आपके विचारों को ही उस पर प्रेशिद करती है तो मेरे ये मानना है कि आप अच्छे विचारों से कोई क्रती का निर्वान करते हो अच्छे विचारों से किसी चीज को आप बनाते हो तो वो आपकी सू क्रती होती है और जब विचारों में विकार आ जाता है जब हब के विचार दूसित हो जाते हैं तो जो क्रति बनती है वो फिर विक्रति बनती है तो क्रति में आपको आनंद नहीं आता और कला का उद्देश तो आनंद देने के लिए है तो हमास को हो तो आनंद के लिए कला होती है बेशिकली जी आपके काम में एक नए तरह का प्रयोग भी दिखता है, तो हम जानना चाहते हैं इस तरह के काम में एक तरह का जोखिम कितना रहता है। इतनी हमत होनी चाहिए कि आप अगर किसी अच्छे मन से अगर कोई प्रयोग करते हैं और उस प्रयोग का लाब समाज को मिलता है, वो बहुत जरूरी होता है। आपके अपने विचार यदि समाज के लिए उप्योगी नहीं। तो मैं यह मानता हूँ के उस कलाम में कहीं कहीं अधुरापन होता है। उन प्रेयोगों में भी अधुराफन होता है, तो मैं जो भी प्रेयोग करता हूँ, उस प्रेयोग के पीछे कहीं कहीं कोई ऐसी चीज रहती है, जो समाज के लिए लाफ्रद हो. जी विने जी, अच्छा, आपकी दिन्चरिया क्या होती है, और लॉक्डाउन में आपके दिन्चरिया का इस्तमाल आपने किस प्रकार किया? देखो, जब कला आपके साथ होती है, तो आपको समय खाने को नहीं दोरता है, तब आप समय को आनंदित के साथ जीते हो, जी वनेजी, अच्छा, अभी एक दौर ऐसा चल रहा है, जिस दौर में जो कलाकार हैं, वो नए स्टुडेंट्स हैं, जो नए कलाकार हैं, उन सभी को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये पेंडेमिक का टाइम है, आप कहीं बाहर नहीं जा सकते, तो इस विशय में आप कुछ बताएं, मेरा यही मानना है कि अभी बहुत ही धहरे का समय है, धहरे और द्रड़ता से जो भी समय है उसको निकालें, एक्दम आगे बढ़ने के कारण, मतलब कई बाग क्या होती है, हमारी प्रोर्वर्टी होती है कि हम 10-20 सीड़ियां एक साथ चड़ना चाहते हैं, मन्जिल पाने में जल्दबाजी नहीं करें, धीरे धीरे अतना काम करें, और धीरे धीरे अभ्धास कर उसे सिटी को पाएं जिसको अस्तर लोग पाते हैं, आजकल युआ पीडी में एक अजीब सी होड लगी हुई है, अचानक चाहते हैं कि हम आत्मी गस्वी मन्जिल पर चड़ जाएं, और जब गिरते हैं तो बड़ा बुरा हथ रोता है उनका, तो मैं खासकर युआ पीडी को और युआ कलाकारों को यही कहना चाहूँगा, कि बड़े जहरे से, सहियम से, और धीरे धीरे आगे बढ़ें, तो निश्चित रूप से आपको मन्जिल मिलेगी, जल्दी मन्जिल पाने के चक्तर में ऐसे दुगार नहीं करें कि सोट कर जोसको हम कहते हैं वो तरीका नहीं अपना है, करला कमी भी सोट कर से नहीं करती है, उसके लिए अध्याज और द्रिश्टी का परिपक्त होना बहुत ज़री होता है, अगर अपने द्रिश्टी को आप अच्छी बनाएं, जिससे अच्छी चीज़ें आपको समझ बनाने लगे, और द्रिश्टी से फिर कला भी आपके आगे बढ़ेगी, जी विने जी, ये हमारा आखरी सवाल है, और शेक्षणिक द्रिश्टी से हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, जो आपने रखा और अभी नए आने वाले सभी कलाकारों को, वो इस्टुडेंट्स को इन बातों का ध्यान रखना चाहिए, उस विशेय में कुछ बताईए, इमान बारी, सच्चाई, और कोई भी ऐसी चीज़ें, जिससे किसी का दिल दुखे, चला पून रूप से भावनाओं से जुड़ी होती है, बिलकुल, और जब आप समाज, आज पड़ो, साथियों को प्रसंद रखेंगे, तो निश्चित रूप से आपके कला में जी एक सच्चाई आएगी, और वो सच्चाई ही आपको जेवित करेगी, आगे बढ़ाएगी, तो मेरा यही मानना है, इमानदारी से, महनत से, और अच्चे विचारों के साथ, अपने विचारों को अपने जोदी कला यात्रा है, उसको आगे बढ़ाते रहे, तो निश्चित रूप से हमारा समाज, और कला जगत, दोनों ही सिद्रण होगे. बहुत बहुत धन्यवाद विने जी, ये उन लोगों के लिए भी बहुत महत्पूर बात्चीत थी, जो अभी कॉलेज में पढ़ रहे हैं, वो कॉलेज से अभी अभी निकले हैं, और उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने आपके विचारों को हमारे शमक सभी के सामने रखा. आपका भी बहुत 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 धन्यवाद और मैं सभी से यह आग्रे करूंगा, इस चैनल को सब्सक्राइब देरें, लाइक किजिए और शेर भी किजिए जिससे अधिक लोगों को करला के जांकारी में सके और इसका लाव देरें. Thank you. Thank you so much, Vinay ji.